कार्यक्रम में आप सभी श्रोताओं का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस कार्यक्रम में हमारी मेहमान है निदेशक संस्कृति विभाग उत्तराखंड बीना भट्ट। आज आपसे बातचीत का विषय रहेगा उत्तराखंड की संस्कृति के प्रचार प्रसार में महिलाओं की भूमिका। बीना जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस कार्यक्रम में।
नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद मुझे आमंत्रित करने के लिए।
बीना जी, हम सभी जानते हैं कि उत्तराखंड की जो संस्कृति है इसका अलग ही महत्व है, आध्यात्मिक और सांस्कृतिक। लेकिन जब हम उत्तराखंड की महिलाओं की बात करते हैं तो उत्तराखंड की महिलाएँ हमेशा से ही एक निर्णायक भूमिका में रही हैं। वो संस्कृति की संवाहक हैं, संस्कृति को उन्होंने जीवित रखा है और जीवंत रखा है। आज जब हम इस विषय पर बातचीत कर रहे हैं तो थोड़ा बताएँ, आपका एक बहुत ही व्यापक अनुभव रहा है उत्तराखंड की संस्कृति को लेकर, आप निरंतर चिंतित रही हैं और उसके लिए आपका जो कार्य है वो सराहनीय हम कह सकते हैं। और आप स्वयं में संस्कृति की संवाहिका है। एक महिला होने के नाते आप उत्तराखंड की संस्कृति को किस रूप में देख पाई हैं, हमारे श्रोताओं को बताएँ।
उत्तराखंड की संस्कृति, वैसे तो संस्कृति हर समाज की अपनी एक जो संस्कृति होती है, वो उसका जो विकास है वो उस समाज का प्रकृति के साथ जो सामंजस्य वो समाज बैठाता है वही उसकी संस्कृति होती है। और जब हम संस्कृति की बात करते हैं तो उसके सभी आयाम हैं, चाहे वो खान पान हो, परिधान हो, उनके जो परंपराएँ हैं, उनका जो संगीत है और अनुष्ठान है, इत्यादि इत्यादि। अब हम उत्तराखंड की संस्कृति की बात करते हैं तो इतनी श्रम साध्य जीवन में जो कलर लाया है, जिसने इतने कठिनाई में भी जीने का जो हमारा जज्बा है, वो एक हमारी संस्कृति ही उसका परिचायक है। हमारा गीत संगीत, हमारी परंपराएँ, हमारे अनुष्ठान इत्यादि इत्यादि, खान पान, ये सब हमारी संस्कृति को परिलक्षित करता है और इसमें महिलाओं की अहम भूमिका है। आ, मेरा तो मानना है कि हर समाज की संस्कृति में महिलाओं की अहम भूमिका होती है, क्योंकि वो एक धुरी होती हैं। और किसी भी समाज को देख लीजिए, किसी भी संस्कृति को देख लीजिए, उसमें महिलाओं की जो भूमिका है वो अहम होती ही है। अब हम अगर उत्तराखंड की संस्कृति की बात करते हैं तो हमारे यहाँ चाहे आप देख लीजिए महिलाओं का जो गाँव में परिवेश है, उसमें भी जिस तरह से वो घास काटती है, लाती है, घर को देखती है, उसमें भी वो उसने उस श्रम साध्य जीवन को भी एक कलर दिया है अपने गानों के माध्यम से, अपने परंपराओं के माध्यम, ये मौसम होगा तो हम ऐसा होगा, इस तरह का म्यूजिक होगा, इस तरह के लोक कलाएँ होंगी, इस तरह के परिधान होंगे, इस तरह के व्यंजन बनेंगे, इत्यादि इत्यादि। तो इस सब में महिलाओं की बहुत बहुत भूमिका रही है। और हमारे यहाँ जैसा कि आपने कहा कि हमारा जो प्रदेश का आविर्भाव ही, उसमें ही महिलाओं की बहुत अहम भूमिका थी। और इसीलिए थी क्योंकि महिलाओं की जो सोच है हमारे यहाँ, वो इस पूरे समाज में बहुत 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 महत्वपूर्ण है।
जी, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि महिलाएँ, खासतौर से हम उत्तराखंड की बात करते हैं तो राज्य के विकास में उनकी बहुत बड़ी भूमिका रही है। और ये जो राज्य बना भी है एक आंदोलन से बना है, जन्मा है और उस आंदोलन में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका महिलाओं ने निभाई है। उनका श्रम साध्य जीवन रहा है, परिश्रमी वो रही हैं, साहसी वो रही हैं और श्रमशीलता कूट कूट कर उसमें भरी हुई है। अब हम बात करते हैं लोक कलाओं की। उत्तराखंड लोक कलाओं के लिए जाना जाता है और ये परिलक्षित होती हैं, अभिव्यक्त होती हैं हमारे लोक पर्वों में और अनुष्ठानों में। तो हम पहले बात करते हैं ऐपण कला की। तो ये लोक कला है हमारी और ऐपण किस तरह से हमारी संस्कृति की परिचायक है और उत्तराखंड राज्य बनने के बाद ये कला किस रूप में विकसित हुई है, क्योंकि संस्कृति जो है धीरे धीरे विकसित होकर अपने वर्तमान स्वरूप को प्राप्त करती है। तो आप किस रूप में देखती हैं ऐपण कला को? क्योंकि हम आज जब देखते हैं उत्तराखंड में तो दीवारों में खास तौर से जब विकास की बात हुई है तो वो ऐपण कला दिखाई दे रही है, तो इसे आप किस रूप में देखती हैं?
ऐपण कला जो है, ऐपण जो कोलोकियल लैंग्वेज में अल्पना से बना है और वो फोक आर्ट है। और जो वो है वो हमारे यहाँ वो हर संस्कार के लिए अलग तरह का ऐपण होता है। जैसे जब घर में शादी हुई और वर का आगमन हुआ तो उसमें धुलियर की चौकी होती है, उसका एक तरीका अलग है। लक्ष्मी गणेश की चौकी होती है, उसका एक स्वरूप अलग है। देहरी पे जब वसुधारे बनाए जाते हैं उसका एक स्वरूप अलग है। वॉल पेंटिंग्स में अगर आप देखें तो मातृकाएं बनती हैं। हर संस्कार के लिए आप सोचिए कि कितना परिष्कृत है। और ऐसा नहीं है जो अगर आप देखें तो उसका आध्यात्म से भी इतना जुड़ाव है। जब इसकी ऐपण की शुरुआत होती है तो बिंदु से होती है। इसीलिए हर आ, मैं कहती हूँ कि हर सफ़ेद चीज़ पे या हर लाल चीज़ में सफ़ेद से किया हुआ चीज़ ऐपण नहीं होता। ऐपण की एक ग्रामर है और ग्रामर भी ऐसी नहीं है कि वो एक कुछ भी बना दीजिए तो वह ऐपण है, नहीं। किस जगह का कौन सी चीज़ कहाँ पर बनेगी, अगर पैर बने हैं तो वो कैसे बनेंगे, लक्ष्मी की चौकी है तो कैसे होगी, अगर उपनयन संस्कार है तो उसकी अलग चौकी होगी। तो एक बहुत परिष्कृत लोक परंपरा है और कालांतर में अब इसका धीरे धीरे प्रचार प्रसार हो रहा है और बहुत ज़रूरत होती है जब मैं देखती हूँ इन सब चीज़ों को कि सही चीज़ आगे बढ़े, जो कि अभी हम बात कर रहे हैं ना, हर वो संस्कार से जुड़ी है, वो महज एक आर्ट नहीं है या घर को सजाने के लिए ही नहीं है। हालांकि वो भी एक बहुत वहां से शुरू हुआ होगा। अगर आप ध्यान दीजिएगा तो प्रकृति से कितना सामंजस्य होता है। अगर ऐपण को ध्यान दीजिए, हमारे यहाँ चीड़ होता है तो आप देखिएगा उसमें चीड़नुमा बनाया जाता है। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती, मेरा कहने का मतलब उसका भी समावेश होता है। तो ऐपण एक ऐसी परंपरा है जो कि बहुत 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 परिष्कृत है, बहुत सोच उसमें डेवलप है हुई है और इसलिए वो अपने आप में एक महज अल्पना से ज़्यादा एक पूरी ग्रामर लिए हुए है।
जी, आपने इसको ग्रामर कहा है, तो ग्रामर के अपने नियम हैं और उससे हम अलग नहीं जा सकते। जब प्रचार प्रसार की बात करते हैं तो क्या आपको लगता है कि उत्तराखंड बनने के बाद और विगत वर्षों में इसका प्रचार प्रसार पूरे भारत में हुआ है?
प्रचार प्रसार एक तो जब से ये यूट्यूब, सोशल मीडिया इत्यादि इत्यादि हुआ है, तब से परिधानों के रूप में तो जो हमारे यहाँ पिछौड़ा जिसे कहते हैं, और उसकी भी बड़ी इंटरेस्टिंग वो है। आप अगर कभी पिछौड़े के स्वरूप को देखिए तो पिछौड़े में पूरा नक्षत्र होता है, बीच में सूर्य, चंद्रमा, मतलब ये होता है कि एक जब शुरुआत हुई थी तब ये होता है कि एक वधू को पूरा कॉस्मोस आशीर्वाद दे रहा है उस स्वरूप में, मतलब इतनी बड़ी सोच, तो वो उसके रूप में वो पिछौड़ा विकसित हुआ है।
जी।
तो अब पिछौड़े को जब देखा गया तो कलर को, जो उसका स्वरूप है और उसके पीछे की सोच है, तो वो लोगों को बहुत पसंद भी आई और आज की तारीख में तो उसका भी प्रचार प्रसार भी हो चुका है और लोग उसको बहुत एक्सेप्ट भी कर रहे हैं और पहनते भी हैं। इसी तरह से और चीज़ों का भी, ऐपण का, अब लोग उसके प्रति सजग हुए हैं, खासकर जो नई पीढ़ी है, और उसमें भी बहुत एक्सपेरिमेंट भी हो रहे हैं और उसमें एक थोड़ा बहुत भूमिका सरकार की भी रही है कि हमने उसको प्रचार प्रसार करने का बेड़ा उठाया और चाहे वो नेम प्लेट्स हो, चाहे जो, क्योंकि कोई भी चीज़ जब तक आम जनमानस में नहीं जाएगी तब तक उसकी एक्सेप्टेबिलिटी नहीं हो पाती है, तो वो सरकार की भूमिका वहाँ पर आ जाती है।
जी। बीना जी, हम लोग सौंदर्य के उपासक हैं, आभूषण, श्रृंगार, वेशभूषा और हमारी जो ड्रेसिंग सेंस है वो बिल्कुल अनूठा है उत्तराखंड का और इसको काफ़ी लोग अब पसंद भी कर रहे हैं। जैसे कि सोशल मीडिया की बात आई है और विवाह आदि जो समारोह होते हैं उसमें हम नए स्वरूप में युवाओं को भी उसको पहनते हुए देखते हैं। ख़ास तौर से जो हमारे मेले हैं, तीज त्यौहार हैं, उनमें इसकी अभिव्यक्ति बहुत सुंदर ढंग से हो रही है। तो आपको क्या लगता है कि ये एक अच्छा एक साइन है कि हमारी जो संस्कृति है खूब फल फूल रही है और आगे बढ़ रही है?
अच्छा साइन है और बहुत गर्व की अनुभूति भी होती है, क्योंकि उत्तराखंड की संस्कृति जो कि जिसके पीछे वैसे तो मानते हैं हरी संस्कृति के पीछे सोच होती है उस समाज की जो धीरे धीरे डेवलप होके वो जो वर्तमान स्वरूप में आती है, और हमारे परिधान तो इतने खूबसूरत, आप किसी भी त्योहार में या कहीं भी जो हम लोग तो कहें इंटरनेशनल और नेशनल स्टेज में जब लोग उस परिधान को पहनते हैं तो स्वतः ही जो मीडिया है या जो लोग हैं वो उसकी तरफ आकर्षित हो जाते हैं, क्योंकि इतना, चाहे वो हमारे हमारी नथ को ले लीजिए, चाहे हमारे मतलब इतनी खूबसूरत खूबसूरत है हमारे परिधान और आ, हमारी ज्वेलरी कि उसके प्रति आ, एक लोगों का आकर्षण स्वतः ही हो जाता है और इसीलिए आज की तारीख में वो बहुत बहुत पॉपुलर हो रही है।
आपने हमारे जनजातीय जीवन को भी बहुत नज़दीक से देखा है क्योंकि संस्कृति विभाग से जुड़ी हैं, उसका आप नेतृत्व करती हैं। तो जनजातीय जीवन में क्या कुछ बदलाव आए हैं, जो तकनीक आई है और जो परिवर्तन हम विकास की धारा को देख रहे हैं, तो वो परिवर्तन वहाँ तक भी पहुँचे हैं क्या?
परिवर्तन तो प्रकृति का नियम है, परिवर्तन तो होता ही है। हम वैसे नहीं हैं जैसे हमारे फोर फादर्स थे, हम उस तरह के फोर फादर्स वैसे नहीं थे जो उनसे पहले थे, ये निरंतर विकास की प्रक्रिया तो होती ही है। विकास से ज़्यादा मैं अगर कहूँ कि कंडीशंस बदल जाती हैं तो फिर सामंजस्य जो समाज है वो उस तरह से करता है, तो उस लेवल तक का तो परिवर्तन आना स्वाभाविक है। लेकिन मैं जनजातीय जीवन के बारे में एक चीज़ ज़रूर कहूँगी और बहुत अच्छा लगता है मुझे कि उन लोगों ने अपनी संस्कृति को बहुत संजो के रखा है। हम जौनसार में ही देखते हैं, वो म्यूज़िक के प्रति, वो अपने परिधानों के प्रति वो बहुत सजग हैं। उसी तरह से हम पिथौरागढ़ के ऊपर जो ऊपरी क्षेत्र है, मुंशियारी इत्यादि में देखते हैं, मुंशियारी हो गया या रंग समाज देखते हैं, तो बहुत अच्छा लगता है कि उनकी जो संस्कृति है वो इसीलिए थोड़ा ज़्यादा संजो के रखी गई है क्योंकि वो समाज ही अपनी संस्कृति के प्रति बहुत बहुत सजग है।
मुंशियारी है।
और ये जनजातीय जीवन की विशेषता कहूँगी जिससे कि और समाज को बहुत बहुत कुछ सीखना है बाकाया है।
लोकगीत हमारी संस्कृति का अहम हिस्सा हैं और अब सोशल मीडिया के दौर में लोकगीतों को एक नई पहचान मिली है, नए गायक उभर कर आए हैं और नए ढंग से पुरानी चीज़ों को प्रस्तुत कर रहे हैं, तो इसे किस रूप में देखती हैं?
आ, कोई भी चीज़ के पूरे अच्छे स्वरूप भी होते हैं और मतलब अच्छे स्वरूप भी होते हैं और बुरे भी होते हैं। अब जहाँ तक लोकगीत की बात करें तो लोकगीत माने होता है जो लोक से उपजा हुआ हो। जब परिस्थितियाँ वो नहीं, परिवेश वो नहीं, तो लोकगीत में वो वाली बात तो नहीं आ सकती। अब सोशल मीडिया के युग में अगर कोई लोक भाषा में गीत गाएगा बच्चा आज की तारीख में, तो वो जिसने जो जिसका परिवेश डिफरेंट रहा है, शिक्षा डिफरेंट रही है, उसको तो कंप्यूटर युग में है, तो उसके जो गाने में बातें आएंगी वो वो बातें तो नहीं हो सकती जो उस समाज की थी, जिस समाज के जब पुराने समाज से वो लोकगीत चलते चले आए। ये अच्छा भी है, ये बुरा भी है, क्योंकि इसको रोक, जैसा मैंने कहा परिवर्तन तो प्रकृति का नियम है, आप उसको रोक नहीं सकते। लेकिन जो भी वृक्ष की जड़ें मजबूत होंगी वो वृक्ष बहुत समय तक हरा भरा रहेगा। इस सोच के साथ जब मैं उसको देखती हूँ तो मुझे लगता है कि बहुत अच्छी बात है कि नए बच्चे आज अपनी भाषा को सीखने में, अपने गीतों की तरफ स्टडी, और सबसे अच्छी बात जो नए इस वाली जनरेशन कर रही है वो बड़ी रिसर्च ओरिएंटेड है। उनके पास वो गूगल है जो सिखा सकता है उनको, और और जिज्ञासा भी बहुत है क्योंकि वो उनके सामने नॉलेज का अंबार है। तो इस नज़र से देखा जाए तो बहुत अच्छा है। लड़कियां तो बहुत ज़्यादा, क्योंकि उनको एक नया परिवेश मिला है और धीरे धीरे ये स्थिति आई है कि अब उनके लिए भी उतना ही ओपन है, क्योंकि हाथ में जो मोबाइल है वो दुनिया उतनी ही एक पुरुष के लिए ओपन है या मेल चाइल्ड के लिए ओपन है जितना फीमेल चाइल्ड के लिए। तो वो इसलिए उनका भी उतना ही अवेयरनेस है और वो इसीलिए वो भी उतना ही उस समाज में से सीख पा रही हैं और वो बहुत तेज़ी से आगे आ रही हैं।
हम लोकगीतों की बात करते हैं। लोकगीतों में ख़ास तौर से हम मांगल गीतों की बात करते हैं, जो संस्कार गीत हमारे हैं, उनमें महिलाओं के ग्रुप्स हम देख रहे हैं, महिलाएँ ढोल दमाऊ वादन में भी अब आगे आ रही हैं। तो हम कह सकते हैं कि संस्कृति के प्रचार प्रसार में एक एक नया आयाम जुड़ रहा है।
बहुत ज़्यादा, क्योंकि पहले कुछ चीज़ें टैबू होती थी कि लड़कियाँ फलां जगह नहीं गाएँगी या फल बाहर नहीं जाएँगी। अब उसमें वो गर्व की अनुभूति होती है और ये बहुत बड़ा चेंज है और बहुत अच्छा चेंज है। पहले होता था कि अगर उनको आता भी था तो घर की चार दीवारी तक ही वो गाती थी, अगर अपने घर में कुछ हो गया तो गा दिया, नहीं तो बाहर नहीं। अब वो अपनी जो कला है उसको एक समाज के सामने रखने में उनको एक गर्व की अनुभूति होती है और उन्हें वो मौका भी मिल रहा है और इसकी वजह से उनका प्रचार प्रसार में बहुत बड़ा योगदान हो रहा है और ये बहुत बड़ा चेंज है और ख़ासकर हमारे उत्तराखंड में तो बहुत ही ज़्यादा और बहुत ज़्यादा ग्रुप्स हो गए हैं मांगल गीत गाने वालों के और महिलाओं के, और उनको लोग आमंत्रित भी कर रहे हैं। तो समाज का भी एक बहुत बड़ा योगदान है कि वो उसकी तरफ प्रेरित हो रहा है और उसको इज्जत दे रहा है।
जी, उत्तराखंड का जो खान-पान है वो काफ़ी लोकप्रिय हुआ है विगत वर्षों में और हमारे पहाड़ी व्यंजन हैं वो उनकी तारीफ़ होती है और ख़ास तौर से मेलों में और अब तो शादी समारोह में भी पहाड़ी व्यंजन तैयार किए जाते हैं। जहाँ तक घरों की बात है तो महिलाएँ ही चूल्हा चौका देखती हैं, उनके द्वारा ही ये जो व्यंजन है इतने मीठे बने हैं, इतने स्वादिष्ट बने हैं और उनके द्वारा ही प्रचार प्रसार हुआ है। आज क्या स्थिति देखती हैं आप?
व्यंजनों के प्रति तो एक तो समाज ही ऐसे हो गए हैं कि एक्सपेरिमेंट लोग करने लगे हैं और अब क्योंकि इस तरह के लोग भी बहुत आते हैं दूर दराज से और वो हर तबका कोशिश करता है, जो प्रदेश के बाहर से भी आते हैं लोग, हम भी किसी प्रदेश में जाते हैं तो हम कोशिश करते हैं हम वहाँ का लोकल क्विजीन खाएं। तो जो यंगर जनरेशन है जो उसमें तो बहुत ही ज़्यादा इस बात के प्रति है कि वो वहाँ का जो पारंपरिक व्यंजन है उसको खाना चाहते हैं, उस समाज को समझना चाहते हैं। अब यहाँ पर आ जाती है महिलाओं की भूमिका और हमें ये कहते हुए बहुत गर्व होता है कि महिलाओं ने इस खान पान की परंपरा को इतना परिष्कृत किया हमारे उत्तराखंड में कि आज हम उसको परोस पा रहे हैं लोगों के सामने इतने अच्छे स्वरूप, और इसीलिए ये बहुत ज़्यादा इस समय प्रचलित भी हो रहा है और लोग पहाड़ी खाना के प्रति कि क्या बनता है, जैसे हमारे यहाँ से बनते हैं, ये बनता है, तो लोग आते हैं कि अच्छा क्या होता है। और प्रचार प्रसार होने की वजह से अब आम जगह वो थोड़ा मिलने मिलने भी जाता है, बल्कि बड़े शहरों में लोगों ने उसको मतलब होटल्स वगैरह में मिलने भी लगा है। तो इसकी वजह से इसका जो इसमें महिलाओं की जो भूमिका है वो बहुत बहुत ज़्यादा है।
तो हम कह सकते हैं कि उत्तराखंड की जो सांस्कृतिक विरासत है उसकी संवाहिका एक महिला है और महिलाओं ने ही इस सांस्कृतिक विरासत को आगे बढ़ाना है। इस कार्यक्रम के माध्यम से आप ख़ास तौर से महिलाएँ इस कार्यक्रम को जो सुन रही हैं, उनसे क्या आप कहना चाहती हैं, आपका क्या संदेश है?
मैं ये कहूँगी कि हमें बहुत गर्व होता है कि चाहे हमारे संस्कृति के कोई भी आयाम हो, उसमें हमारी महिलाओं ने बहुत बड़ा योगदान दिया है। इसमें लेखिकाएँ इतनी महिलाएँ हुई हैं, लोक कला की संवाहक इतनी महिलाएँ हुई हैं और जब भी हम चारों ओर नज़र जाती है तो देखते हैं कि महिलाओं की भूमिका बहुत बड़ी रही है। हमारी संस्कृति के को केवल डेवलप करने में ही नहीं बल्कि उसके प्रचार प्रसार में भी। आज जो भी समाज अब देखता है हमको, वो हमारी महिलाओं उसमें अग्रणी स्थान रखती हैं और इसका हमें बहुत बहुत गर्व है और इसका गर्व मुझे लगता है कि उत्तराखंड की हर महिला को होना चाहिए और इस क्योंकि प्रदेश के आविर्भाव से लेकर यहाँ तक हम जहाँ भी नज़र डालें महिलाओं की भूमिका दिखाई देती है।
तो बीना जी, आज आप इस कार्यक्रम में आई और उत्तराखंड की संस्कृति के प्रचार प्रसार में महिलाओं की भूमिका पर आपने अपने अमूल्य विचार हमारे श्रोताओं के साथ साझा किए। आकाशवाणी आगमन पर आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।